Hello friends, welcome to all in next fame. Guys, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर और आपको इन सभी क्वेश्चनों के नोट्स बनाने हैं क्योंकि नोट्स बहुत ज़रूरी होता है। आपको आगे भी पढ़ना है तो अभी आप पढ़ लेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यार याद हो गया, बट कुछ दिनों बाद क्या होगा, माइंड से स्किप कर जाता है। तो आप लिखोगे फिर उसको रिवाइज करोगे तो बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा दिनों तक आप उसको याद रख सकते हो फ्रेंड्स। और आपको डेली मॉर्निंग में प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड होता है जनरल स्टडीज़ का, और वहाँ भी आपको 20 क्वेश्चंस मिलते हैं। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, यहाँ भी सेम है। तो गाइस आपने करना क्या है, इन सभी क्वेश्चनों के नोट्स बनाने हैं। मॉर्निंग वाला बैच बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, आपको करना ही करना है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है साइटोलॉजी इज, साइटोलॉजी किसको बोलते हैं? तो cytology is the study of cell. Study of cell को क्या बोला जाता है? साइटोलॉजी, यानी कि कोशिका के अध्ययन को बोलते हैं साइटोलॉजी। अब सेल क्या होता है? Structural and functional unit of life को क्या कहा जाता है? सेल कहा जाता है। इसको आपने याद रखना है। और सेल की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने सेल की खोज की थी। कब की थी? 1665 में। कब की? 1665 में। इसको आपने याद रखना है। यहां से एक क्वेश्चन आ जाता है कि सेल की डिस्कवरी किसने की, तो रॉबर्ट हुक ने की थी, इसको याद रखना है। स्टडी ऑफ बैक्टीरिया क्या कहलाता है? बैक्टीरियोलॉजी। और स्टडी ऑफ क्रॉप्स क्या कहलाता है? एग्रोनॉमी। इसको भी आपने याद रखना है। अब यहां पर एक वर्ड आया डेमोग्राफी। डेमोग्राफी क्या होता है? स्टडी ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशंस को क्या बोला जाता है? डेमोग्राफी, यानी कि जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहला जाता है? डेमोग्राफी। इसको आपने याद रखना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the life originates from. Life कहां से उत्पन्न हुई? तो राइट आंसर वाटर से ओरिजिनेट होती है लाइफ, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the devil fish is name of. Devil fish का नाम क्या है? तो ऑक्टोपस, इसको आपने याद रखना है। अब ऑक्टोपस से क्वेश्चन आता है कि ऑक्टोपस किस फाइलम का है, तो ये मोलस्का फाइलम से बिलोंग करता है ऑक्टोपस। वहीं यह किस किंगडम का है? तो एनिमेलिया किंगडम का होगा ऑक्टोपस, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many eyes the snails have. अब स्नेल्स की कितनी आंखें होती हैं? तो राइट आंसर क्या होगा इसका? दो आंखें होती हैं स्नेल्स की। आप गलियों में बरसात के दिनों में देखेंगे तो स्नेल्स आपको देखने को मिलेगा। उनके क्या होते हैं? दो टेंटिकल्स होते हैं, कई के चार भी होते हैं। तो लेंथी जो टेंटिकल्स होगा उस पर आप देखेंगे बिल्कुल कॉर्नर साइड में, अपर साइड में क्या होगा, आपको आईज दिखाई देंगी। तो दो आंखें होती हैं, इसको आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है The structure of DNA was firstly outlined by, जो डीएनए का स्ट्रक्चर है पहली बार किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो right answer Watson and Crick के द्वारा डीएनए का फर्स्ट टाइम स्ट्रक्चर तैयार किया गया था। और डीएनए कैसा होता है? डबल हेलिक्स होता है। कैसा होता है? डबल हेलिक्स होता है डीएनए में, इसे भी आपने याद रखना है। और साथ ही आरएनए कैसा होता है? आरएनए सिंगल हेलिक्स होता है। आरएनए सिंगल हेलिक्स शेप में होता है और डीएनए डबल हेलिकल शेप में होता है, इसको भी आपने याद रखना है। डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, इसको भी याद रखना है। और साथ ही डीएनए पाया कहाँ जाता है? तो डीएनए पाया जाता है आपका न्यूक्लियस में। वहीं माइटोकॉन्ड्रिया में भी क्या पाया जाता है? डीएनए। माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस दोनों में पाया जाएगा डीएनए। और ये किस पे काम करता है? ये हेरिडिटी के लिए वर्क करता है। हेरिडिटी में बहुत हेल्प करता है कौन? डीएनए काम करता है हेरिडिटी में। क्लियर है? यहां से आपको इतनी जानकारियां मिल जाती है। और एक क्वेश्चन बता दूं कि डीएनए में बॉन्डिंग कौन सी होती है? तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। कौन सी बॉन्डिंग होगी? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसको भी आपने याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the theory of evolution was propounded by, theory of evolution किसने दिया था? तो राइट आंसर क्या होगा? चार्ल्स डार्विन ने थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दिया, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। और चार्ल्स डार्विन ने कौन सी बुक लिखी? On the origin of species book किसने लिखी? चार्ल्स डार्विन ने, इसे भी याद रखना है। वहीं लुइस पाश्चर से आप क्या याद रखेंगे कि पाश्चराइजेशन किसने बताया? लुइस पाश्चर ने। वहीं रेबीज वैक्सीन किसने दी? लुइस पाश्चर ने। और कोलरा वैक्सीन भी किसने खोज की? लुइस पाश्चर ने, इसको याद रखना है। एरिस्टोटल से क्या याद रखना है कि फादर ऑफ बायोलॉजी के रूप में किसे जाना जाता है? एरिस्टोटल को, इसे भी याद रखना है। और ग्रेगर मेंडल को किस नाम से जाना जाता है? तो फादर ऑफ जेनेटिक्स के नाम से जाना जाता है ग्रेगर मेंडल को, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीमेल सेक्स क्रोमोसोम कौन से होते हैं? तो right answer X X female sex chromosome कहलाता है। वही मेल सेक्स क्रोमोसोम क्या कहलाता है? X Y male sex chromosome कहलाता है। और ह्यूमन बॉडी के एक सेल में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? 46 क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि 23 पेयर क्रोमोसोम्स के होते हैं। इसको भी आपने याद रखना है, पेयर से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो 23 पेयर क्रोमोसोम्स के होते हैं। आपने समाज में देखा होगा कि मेनली फीमेल को जिम्मेदार ठहराया जाता है लड़की होने के लिए, बट रियल में रिस्पॉन्सिबल कौन होता है लड़की के लिए? वो मेल होता है रिस्पॉन्सिबल। अगर लड़की जन्म लेती है घर में तो, और लड़का जन्म लेगा तो उसका भी रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? मेल ही रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि मेल के पास कौन से सेक्स क्रोमोसोम है? एक्स वाई, और फीमेल के पास क्या है? एक्स और एक्स होता है। जब एक्स और एक्स मिलता है तो क्या बनेगा?
फीमेल और एक्स और वाई तो वो क्या बनता है, मेल का जन्म होता है। इसको आपने याद रखना है। तो ये हमारे मन का भ्रम है, गलतियां हैं जो हम इस चीज़ को स्वीकार नहीं कर पाते कि मेल भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, हम ओनली फीमेल को जिम्मेदार ठहराते हैं। जेनेटिक्स डील्स विद, जेनेटिक्स किससे डील करती है? तो right answer heredity and variation से डील करती है। जेनेटिक्स हेरिडिटी से डील करती है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, two strands of DNA are held together by. अब मैंने आपको बताया डीएनए क्या होता है, डबल हेलिकल होता है और इसमें कौन सी बॉन्डिंग होती है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड से ये एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, itching due to insect bite is caused by. अब ईचिंग कई बार आपको एंट ने काट लिया, चींटी ने काट लिया तो क्या हो जाता है, वहां पर ईचिंग होनी शुरू होती है, ततैये ने काट लिया ईचिंग होना शुरू हो जाता है। तो ये क्यों होता है, किस एसिड के कारण होता है? तो वो एसिड है फॉर्मिक एसिड के कारण आपको ईचिंग होता है, इसको आपने याद रखना है। वहीं लैक्टिक एसिड किस में पाया जाता है, दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड। एसिटिक एसिड किस में पाया जाता है, तो एसिटिक एसिड आपका विनेगर में पाया जाएगा। सिट्रिक एसिड किस में पाया जाएगा, खट्टे पदार्थों में पाया जाएगा, यानी संतरे में पाया जाएगा। वहीं मैलिक एसिड की बात करें तो मैलिक एसिड एप्पल में पाया जाता है। इन सभी को आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the Vaseline is extracted from. अब वैसलीन किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो राइट आंसर इसका क्या होगा, पेट्रोलियम से एक्सट्रैक्ट किया जाता है क्या, वैसलीन को, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the main component of gobar gas. Gobar gas का मेन कंपोनेंट क्या है, यानी कि मुख्यतः गोबर गैस में क्या पाया जाता है, तो राइट आंसर मीथेन पाया जाता है गोबर गैस में। वहीं बायोगैस की बात करें तो बायोगैस में भी मीथेन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लू विट्रोल किसको बोलते हैं? ब्लू विट्रोल यानी कि नीला थोथा किसको बोलते हैं? तो राइट आंसर कॉपर सल्फेट को बोलते हैं ब्लू विट्रोल, इसको याद रखना है। वहीं आयरन सल्फेट को क्या बोलते हैं? तो आयरन सल्फेट को ग्रीन विट्रोल बोलते हैं, आयरन सल्फेट को ग्रीन विट्रोल बोलते हैं, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following metal is best conductor of electricity? Right answer is silver. Silver क्या है? बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, बट जनरली वायरों में सिल्वर का यूज नहीं होता है क्योंकि सिल्वर काफी कॉस्टली होता है और कॉपर का यूज देखने को आपको मिलता है। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, artificial silk is called, artificial silk किसको कहते हैं? तो राइट आंसर रेयोन को बोला जाता है आर्टिफिशियल सिल्क, इसको याद रखना है। Next question, which of the following is the formula of gypsum. अब जिप्सम का सूत्र क्या है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाता है और इसके चांसेस बहुत ही ज्यादा होते हैं। और जिप्सम का फॉर्मूले की यदि हम बात करें कि जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, तो calcium sulphate, calcium sulphate dihydrate किसका फॉर्मूला होता है, जिप्सम का। तो ये क्या है, हेमी हो गया। तो डाई की बात करें तो डाई क्या होगा, calcium sulphate point two H two O, ये हो गया डाई। तो कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट किसका फॉर्मूला हो गया, जिप्सम का। तो यहाँ डाई में यहाँ पे टू लगा होगा, इसको याद रखना है। और वन बाई टू किसको दर्शाता है, हेमी हाइड्रेट को। और हेमी हाइड्रेट क्या होता है आपका, प्लास्टर ऑफ पेरिस, यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या हो गया, calcium sulphate point one by two H two O, इसको याद रखना है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और वहीं टू एच टू ओ किसका फॉर्मूला हो गया आपका, जिप्सम का हो गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। टू वाला जिप्सम, आधा वाला क्या हो गया, calcium sulphate, one by two H two O क्या बन गया, ये बन गया plaster of Paris. Next question है, who was the inventor of voltaic cell? Right answer Alessandro Volta's invented voltaic cell, इसको याद रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। वहीं किरचॉफ से आप क्या याद रखेंगे, किरचॉफ ने कहा था good emitter is good absorber, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। तो ये किसने कहा था भाई, किरचॉफ ने कहा था। वहीं बेंजामिन फ्रैंकलिन से आप क्या याद रखेंगे, लाइटनिंग रॉड। और थॉमस एडिसन से आप क्या याद रखेंगे, बल्ब का आविष्कार किसने किया, थॉमस अल्वा एडिसन ने। Next question, who was the inventor of neutron? Neutron की खोज किसने की थी भाई? तो राइट आंसर इसका क्या होगा, चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की। और वहीं न्यूटन ने क्या दिया था आपको, गति का नियम दिया था, यानी कि लॉ ऑफ मोशन किसने दिया था, न्यूटन ने, इसको याद रखना है। और थॉम्सन ने क्या दिया, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की किसने, थॉम्सन ने। रदरफोर्ड की बात करें तो रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस की डिस्कवरी की थी, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the coil of heater is made up of, तो हीटर का कॉइल किससे बना होता है, तो राइट आंसर निक्रोम से बना होता है हीटर का कॉइल, इसको याद रखना है। और टंगस्टन से क्या बनता है, बल्ब का फिलामेंट, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the inventor of radar? Radar को किसने इन्वेंट किया, Robert Watson, Fleming, Austin, Bushwell, इन चारों में से कौन सा राइट आंसर है? इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। अगर नहीं आता तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, नेक्स्ट क्लास में मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा। अब देख लेते हैं लास्ट क्लास में मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछा था, और फ्रेंड्स ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिए, लास्ट क्लास में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था ऊष्मा के संचरण यानी ट्रांसमिशन ऑफ हीट की विधि क्या है, तो right answer conduction, radiation, convection, यानी तीनों होती हैं, तो all of the above D is right answer. अब कंडक्शन किसमें होता है? सॉलिड में। विकिरण किसमें होता है? यानी रेडिएशन, ये होगा गैस में, और वहीं कन्वेक्शन की बात करें तो ये होता है लिक्विड में। तो तीनों विधियां हैं ट्रांसमिशन ऑफ हीट की, इसको आपने याद रखना है। और किसमें कौन सी विधि है, डायरेक्ट क्वेश्चन आया, सॉलिड में क्या लगेगा कंडक्शन, और रेडिएशन गैस में, कन्वेक्शन ये लगेगा आपका लिक्विड में। तो फ्रेंड ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और गाइस आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो, और लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। Thank you very much. कोई भी डाउट आता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।